जब हम कोई सर्विस किसी को फ्री में देते हैं तो उस सर्विस को फ्री में इस्तेमाल करने वाले भी यही सोचते हैं कि उस सर्विस में हमें बेहतर से बेहतर फीचर मिले और इसी आशा में वे उस सर्विस को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यदि उस सर्विस में किसी तरह का प्रॉब्लम हो जाता है, किसी तरह का टेक्निकल इशू हो जाता है, तो उस सर्विस को इस्तेमाल करने वाले थोड़ा बहुत इग्नोर कर देते हैं। लेकिन यदि हम किसी सर्विस के लिए किसी से पैसे ले रहे हैं तो यह हमारा फ़र्ज बनता है कि हम उस सर्विस को बेहतर से और बेहतर बना सकें। एग्जाम्पल के रूप में ONPASSIVE का ओ कनेक्ट है। ओ कनेक्ट ONPASSIVE का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वेब सोल्यूशन है। जब तक लोग ओ कनेक्ट को फ्री में इस्तेमाल कर रहे थे और उस समय जब ओ कनेक्ट में थोड़ा बहुत टेक्निकल इशू हो जाता था तो लोग उसे इग्नोर कर देते हैं। लेकिन अब ओ कनेक्ट को इस्तेमाल करने के लिए यूजर्स को 250 डॉलर पे करना होता है। ऐसे में यदि ओ कनेक्ट में किसी तरह का टेक्निकल इशू होता है तो हमारा फर्ज बनता है कि हम उस इशू को जल्द से जल्द सॉल्व कर सकें। पिछले कुछ दिनों से ओ कनेक्ट पर लाइव वेबिनार के दौरान बफरिंग की समस्या यूजर को झेलना पड़ रहा है। तो इसका मतलब यह नहीं है कि ओ कनेक्ट पर बफरिंग की यह समस्या किसी टेक्निकल इशू की वजह से हो रहा है, किसी फॉल्ट की वजह से हो रहा है। ओ कनेक्ट पर बफरिंग की समस्या इसलिए उत्पन्न हो रहा है, इसलिए आ रहा है क्योंकि ओ कनेक्ट में अभी अपडेटिंग का काम चल रहा है। ओ कनेक्ट में कुछ फीचर्स को ऐड किया जा रहा है, जिसके कारण ओ कनेक्ट में बफरिंग की समस्या देखने को मिल रहा है। ONPASSIVE का रीढ़ की हड्डी कहा जाने वाला O connect video conferencing web tool में फ्री वर्जन से लेकर अब तक कई तरह के टेक्निकल इशू देखने को मिला है, जिसे सोल्व किया जा चुका है। लेकिन पिछले कुछ दिनों में ओ कनेक्ट पर लाइव वेबिनार के दौरान जो टेक्निकल इशू देखने को मिल रहा है, जो बफरिंग की समस्या आ रही है, वह समस्या किसी टेक्निकल फॉल्ट की वजह से नहीं, बल्कि ओ कनेक्ट पर अपडेटिंग का काम होने की वजह से आ रहा है। और जैसे ही ओ कनेक्ट में अपडेटिंग का काम पूरा हो जाता है, ओ कनेक्ट पर बफरिंग की समस्या या फिर अन्य किसी तरह की समस्या देखने को नहीं मिलेगा। आपने देखा होगा कि हाल ही में कुछ दिनों पहले ओ ई एस मोबाइल एप्लीकेशन में भी अपडेटिंग का काम शुरू हुआ था और अपडेटिंग का काम पूरा होने के बाद ओ ई एस मोबाइल एप्लीकेशन को अपडेट किया गया, जिसे अपडेट करने के लिए हमें गूगल प्ले स्टोर में जाना होता है और वहां से उसे अपडेट किया जाता है। हालांकि इस पर मैंने पहले ही एक वीडियो बना दिया है, जिसे मैं इस वीडियो के अंत में लगा दूंगा। उस पर क्लिक करके उस वीडियो को आप देख सकते हैं। और यदि आपने ओ ई एस मोबाइल एप्लीकेशन को अभी तक अपडेट नहीं किया है तो आप उसे अपडेट कर सकते हैं। ओ ई एस मोबाइल एप्लीकेशन को अपडेट करने के बाद वह काफ़ी स्मूथ और फास्ट चलने लगता है। इसलिए यदि आपने अभी तक ओ ई एस मोबाइल एप्लीकेशन को एक भी बार अपडेट नहीं किया है तो उसे अपडेट ज़रूर करें। वहीं ओ कनेक्ट के लाइव वेबिनार के दौरान अभी जो टेक्निकल इशू देखने को मिल रहा है वह 24 से 72 घंटे के अंदर सही हो जाएगा।
और 24 से बहत्तर घंटे के बाद जब ओ कनेक्ट पूरी तरह से अपडेट हो जाएगा, ओ कनेक्ट का अपडेटिंग का काम पूरा हो जाएगा, तो ओ एस मोबाइल एप्लीकेशन की तरह ही ओ कनेक्ट भी काफ़ी स्मूथ और फास्ट चलने लगेगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।